अलेकूम यह स्टुडेंट्स हमारा जो लेक्चर था पिछला रिमेडीज तु चेक एन्वार्नमेंटल पुलूशन चूंकि वह इंकम्प्लीट ही रहा था उसमें मैंने खाली युनाइट नेशन एन्वार्नमेंटल प्रोग्राम डिसकस किया था और अर्थ समिछ दिसकस की थ हाथी तोछ फिरसे मैं ठोड़ा लेट में हावार्नमेंटल पॉलूशन से रिलेटेद्ट प्रोग्राहर तो उसमें हमने पर्सों में पढ़ था कि इन्वार्नमेंटल कंसरंस जो है बहुत ज्यादा है इसकस किये कौन-कौन सा है तो उनको कंट्रोल में करने के लिए प्रॉब्लम्स जो है इनको चेक करने के लिए क्या क्या स्टेप्स उठाए गए उसमें मैंने कहा था कि पूरी दुनिया खामोश नहीं बैठी है थिंक टैंक जो है यह वर्किंग फॉर दिस इन फैक्ट सिक्स्टीज ओनवर्ड्स जो है बढ़ चुकी है ऐन्वायनीटल प्रोडलम्स को रोकने के लिए और पहली जो ऑगनाइजेशन अंडर यूनाइट नैशन ओगनाइजेशन काम कर रही है यूनाइजेशन इन्वायनमेंटल प्रोग्राम जिसको तश्कील दिया गया 1972 में तो एक और बात यहां पर मैं बताना चाहूंगी कि 1972 में जब United Nation Organization ने ये एजनसी इसी काम पे लगा दी कि आफको environment को protect करना है, conserve करना है उसके लिए पूरी दुनिया में awareness बढ़ानी है और हर state में आफको हर state में अपने headquarters रखने हैं, लोगों को involve करना है, लोगों को बताना है कि environment को बचाना है और इन problems से कैस बचा जाए तो उसके लिए ये organization काम कर रही है और तब से लेके 1972 में इन्होंने फिफ्ट जून जो है world environment day रखा और हर साल पूरी दुनिया फिफ्ट जून जो है world environment day मनाती है और ये दिन जब आता है पूरी दुनिया अविर हो जाती है, हमें तो ख्यार आए कि हमें environment को बच बचाना है, हमें साफ सफाई रखनी चाहिए, अपने इर्द गिर्द साफ सफाई रखनी चाहिए, माहोल को बचाना चाहिए, pollution को रोकना चाहिए, थोड़ी awareness logo में आ जाती है इस दे को जब celebrate worldwide किया जाता है फिफ्ट जून को, उसके बाद मैंने earth summit का discuss किया था कि 1992 में जो र 70 countries participated, thousands of NGOs were there, they also participated, so many multinational companies were part of the earth summit, earth summit से related ही है, agenda 21, याद रख किये का बच्चो कभी कमार ऐसा भी पूछा जाता, agenda 21 होता क्या है, एक्चोली, agenda 21 is the outcome of earth summit 1992, उसमें क्या हुआ, earth summit में, you know, यादे जनारियो summit led to convention on climate change, याद रखेगा, जो earth summit held हुए थी, वहां northern countries भी थी, southern countries भी थी, और दोनों north और south के बीच में, बहुत जादा discussions चले, कि environment को कैसे बचाया जाए, जब कि फिर जो developing countries है, उन्होंने जोर दिया, economic development पे, economic growth पे, साथ साथ में कहा कि environment को भी बचाना है, but economic growth is very essential for developing countries, on the other hand, northern countries, जो थी, they stressed that we should protect our environment from global, we should control the current problems like global warming, depletion of ozone layer वगारा, उन्होंने उस पर सित्रेस दिया, लेकिन फिर क्या हुआ कि दोनु नॉर्थ और साथ जो है, मिलके, last पे जब heated debates, जब वहां पे हुए, बहुत discussions हुए, ब्राजील में, फिर इन्होंने 21 items जो थे, 21, उस पर इन्होंने दस्तखत कर दिया, और कहा कि हमें इस पर काम करना चाहिए, पूरे world को काम करना चाहिए, उससे क्या होगा, उससे दोनु चीदे, एक consensus हुआ between northern countries and southern countries, उन्हें का चलिए आपकी भी बात रख लेते हैं और हमारी बात भी रखे, northern countries की ये बात है कि environment को protect करना है, तो इसी तरह से जो southern countries थी, उनका माना था कि environment protection के साथ साथ economic growth भी ज़रूरी होनी चाहिए, फिर एक consensus हु with ecological responsibility, उन्हें कहा with ecological responsibility or with ecological balance, कहा कि ठीक है, economic growth भी होगी, development भी होनी चाहिए, और साथ साथ मै ecological responsibility, हमें ये भी सोचना है कि हमें अपने ecosystem को तबाह नहीं करना है, हमें environment को protect करना, हमें pollution को control करना है, तो इन्होंने 21 जो items थे 21 उस पर इन्होंने कहा, मिल के काम करेंगे, पूरी दुनिया मिल के काम करेंगी, like, you know, this summit led to conventions on climatic change, सबसे पहले कहा गया कि climatic change पर काम करना है, जो climatic change है, global warming है, इसको control करना है, इस पर काम करना है, biodiversity, जो loss of biodiversity हो रही है, इसको रोकना है, loss of biodiversity मैने आपको पिछली बार भी बताया, बहुत सारी species जो है, वो in fact, खतम हो रहे है, extinct ह हो रहे हैं, क्योंकि उनको proper habitat नहीं मिल रहा है, due to deforestation, millions of these nests, जो है, वो खश हो जाते है, वो बरबाद हो जाते है, तो इसी तरह से combating deforestation, deforestation को रोकना है, इसके लिए काम करना है, पूरी दुनिया में, हर एक state अपने अपने level पे काम करेगी, जो जंगल चोर है, उनके ल loss बगएरा बनाए और उनको सक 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 सजा दे दे, soil loss जो हो रहा है, जो ये deforestation की वज़ा से हो रहा है, इसको रोकना है, desertification जो हो रही है, हमारी यहां land तो है, लेकिन दिन बदिन जो है, बंजर हो रही है, आपको पता ही है, बंजर इसलिए हो रही है, क्योंकि हम chemicals बगएरा चला जाता है, तो naturally जो land है, हमारी agricultural land, जो production के लिए सही थी, वो दिन बदिन क्या हो बन रही है, वो बंजर हो रही है, इसको रोकना है, promoting safe guards of toxic waste, और जो toxic waste है, जो ये जहरिली gas, चाहे industrial smoke हो, factories का smoke हो, जो air pollution में इजाफा करता है, इसको रोकना है, preventing water and air pollution, जो water pollution या, air pollution है, इस पर काम करना है, and recommended a list of developmental practices called agenda 21, और भी बहुत सारे issues discuss किये गए, कहा कि इस पर इन तमाम issues पर काम करना है, इन चीजों को रोकना है, जो जो problems हमें सामने है, जो भी हमारे environment को pollute कर रही है, इन सब को रोकना और मिल के रोकना है, क्योंकि एक ही state जो है, एक ही country, सारी ची state को किसी हद तक control कर ले, maybe अपनी state को किसी हद तक, you know, protect कर ले, लेकिन आज जो है, आख globalization process से गुजर रहे हैं, और naturally हम एक दूसरे पर dependent है, तो उस तरीके से एक दूसरी की country में आना, जाना, एक दूसरी के साथ तालुकात बढ़ाना, definitely असर पड़ता है, तो अब माहोल का अ तो पूरी दुनिया, पूरा environment साफ होगा, ऐसा कुछ नहीं है, हर किसी को इसके लिए काम करना है, चाहे developing countries हो, चाहे developed countries हो, हलाकि जो ये Agenda 21 discuss किया गया during Earth Summit 1992 में, कि इन जैसे यहां पे items दिये गया है, combating deforestation, soil loss, desertification, loss of biodiversity, हलाकि इन मुद्दू पर इन्हों ने बहुत करना है, इनको रोकना है, तो finally वो एक नतीजे पर पहुचे, एक consensus हुआ northern और southern countries के बीच में, northern countries जमदार है, हलाकि जो green house effect हुआ है, जो भी pollution है, उसमें ज्यादा रोल northern countries का है, developed countries का है, क्योंकि उन्हों ने तो तरक्की की, आप देखिये, countries जो आए दिन यहां पे आप देख रहे हैं कि नाइने weapons बनाए जा रहे हैं, उनको टेस्ट करने के लिए उनको land चाहिए, या water चाहिए, तो देखिये, chemical weapons है, या nuclear weapons है, हमारे यहां 98 में जो हिंदुस्तान एक nuclear state बनी, तो पोकरान राजस्तान में टेस्ट किये गए, हलाकि उन्होंने सोचा कि यह desert है, यहां प कर रहे हैं, तो इस पर भी इसका भी बहुत बुरा असर पढ़ रहा है, हमारे environment पे, तो developed countries तो तरक्की कर चुके हैं, हर लिहाज से, चाहे industrial sector हो, चाहे agricultural sector हो, चाहे हम यहां पे देखे, arms के लिहाज से, तो हर एक field में वो काफी आगे बढ़ चुके हैं, और उन्होंने environment को ब लूट किया है, जिब कि developing countries है, उनका मानना है कि हम तो अब तरक्की करने जा रहे हैं, हम तो अब, मतलब, now we are touching the threshold of youth, we are touching the threshold of development, और आप हम पर पाबंधिया आइद कर रहे हैं, इसलिए हम मानेंगे, नहीं, तो finally northern countries को भी थोड़ा जुकना पड़ा, southern countries की बात रखनी पड़ी कि ठीक है, economic growth जरूरी है, आप जैसे मुलकों के लिए, चुँकि आप तरक्की पजीर मुलक है, हम आप की development नहीं रोक सकते हैं, लेकिन साथ साथ में आप ecological responsibility को भी निभाएंगे, आप यहां पे जो environment है, ecological balance को बरकरार रखने में, आप हमारा तावुन देंगे, और कुछ ऐस steps अपनाएंगे, जिससे environment pollute नहीं होगा, तो in short मैं यह कहूंगी कि जो remedies to check environmental pollution है, कि pollution को रोकने के लिए, पूरी दुनिया काम कर रही है, एजन्सी काम कर रही है, United Nation Organization काम कर रही है, और उसके लिए, United Nation Environment Program जो है, एक agency ही बनाई, Earth Summit में discussions हुए, Agenda 21 पे काम कर रहे है, सब countries काम क कर रहा है, in fact, उसके अलावा, United Nation, NGOs, Government Organization, Educational Institution, and Mass Media, all are working at their level to do away the problem, हर कोई इसके लिए काम कर रहा है, चाहे United Nation Organization की बात हो, चाहे NGOs की बात हो, Non-Government Organization अपने लेवल पे काम कर रही है, environment को साफ करने के लिए, या government agencies अपने लेवल पे काम कर रही है, कि हमें अपने माहोल को साफ सुथरा रखना है, इन तमाम problems, government ने बहुत सारे steps पी उठाए है, जब हम अपने हिंदुस्तान की बात करेंगे, बहुत सारे acts launch किये गए, जाहे forest protection act हो, fisheries से related हो, या कि बहुत सारे ये जो air pollution, water pollution हो, इस से related हो, बहुत सारे acts, government of India ने भी launch किये है, और उस पर काम चल रहा है, और strictly ये चीजें देखी जा रही है, इसके अलावा educational institutions and mass media, मैंने कहा 5th June को awareness दी जाती है पूरी दुनिया में, हर एक लेवल पे, schools में, colleges में, उस दिन seminars, debates held होते हैं, awareness बढ़ाई जा रही है, दिन बदिन के हमें अपने environment को साफ रखना है, in fact, इसके अलावा हम ये कहेंगे कि environment, you know, environmental problems को रोखने के लिए, environmental education and awareness have been included as a subject at all levels of education, अब देखिये, हमारे यहाँ, physics, chemistry, english, political science, education, ये subjects हुआ करते थे, लेकिन, पिछली कुछ दाहायों से आप देख रहे हैं, कि environmental science को भी as a subject introduced किया गया, वो इसलिए किया गया, कि बच्चे जो है, छोटी सी level पे ही, in fact, beginning से ही है, सीखे और इन में awareness पैदा हो, कि हमें environmental, कौन-कौन सी problems है, कैसे हो रही है, causes क्या है, इन problems के और solutions क्या है, तब ही जाके as a subject इसको introduce किया गया, तो यहां कि 5 जून मैंने अभी आप से खा है, play cards लेकि छोटे-चोटे बच्चे चलते हैं, गर में अगर अगर अन दुनिया जो है, environment day मनाया जा रहा है, अपने माहोल को साप रखना है, तो यह जो सारी चीजे है, कोशिश की जा रही है, local level पे भी, कोशिश की जा रही है, state level पे भी, या international level पे भी, कि हमें environmental problems को check करना है, उनको control करना हो, जब तक नहां हम खुद aware हो जाए, एक आम शक्स, layman जब तक नहीं खुद आगे बढ़े, इस problem को खतम करने के लिए, जब तक नहीं खुद आगे बढ़े, तब तक government जो है, या United Nation Organization जो है, यह कुछ नहीं कर सकते हैं, तो in fact, हमें अपने गर से शुरुआत करनी चाहिए, हमें अपने माहोल को साफ सुत्रा रखना चाहिए, और कोशिश करने चाहिए, जितनी भी problems हमारी वज़ा से हो रही है, इन पर हम control कर लें, आज के लिए इतना ही, अल्ला हाफ़स,